हेलो फ्रेंड्स, मेरे Recipe Queen Hindi चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ Crispy पालक चाट की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी होती है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पालक ले लिया है पट्टा पट्टा करके, इसका डंठल नहीं। और यहाँ पे मैंने बारीक प्याज काट के रख लिया है, नमक, लाल मिर्च दो पीस, चीनी, लहसुन का पेस्ट, अदरक का पेस्ट, कॉर्नफ्लोर। यहाँ पे मैंने सारा सामग्री तैयार कर लिया है। और अगली स्टेप पर चलते हैं। ये पालक को मैंने बहुत ही अच्छे से साफ पानी से साफ कर लिया है। अब दिखाती हूँ मैं किस तरह से काटना है इसको। ये जो डंडिया होती है पालक की, ये डंडिया को साइड कर देते हैं। हम इसके सब्जियाँ भी बना सकते हैं, इसको फेंकना नहीं है। पालक को हमें सिर्फ पत्ता चाहिए चाट के लिए। अगर हम डंडिया डालते हैं तो इतना स्वादिष्ट नहीं बनती है। तो हम पालक काट लेते हैं इस तरह से। ऐसे ही करते ही मैं सारा पालक को काट लूँगी। देखिए इस तरह से पीसेस करनी है, इसको छोटा-छोटा बारीक काटना है। मैंने काट के बाउल में रख लिया है। यहाँ पे मैं डालूँगी दो करछी कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर को बहुत ही अच्छे से अपने हाथों को फिंगर से इस तरह से मिलाना है। अगर आप करछी से मिलाएंगे तो वो इतनी अच्छे से उसमें मैश नहीं हो पाएगा, तो अपने हाथों से अच्छे से मिलाना। अगली स्टेप पर चलते हैं। मैं यहाँ पे गैस ऑन कर लेती हूँ और फ्राई पैन को रख देती हूँ। फ्राई पैन को थोड़ी सी गर्म होने देंगे। गर्म हो चुकी है। अब इसमें फ्राई करने के लिए मैं तेल डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं सपोला तेल यूज़ कर रही हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। मैंने इसमें पालक डाल दिया। यहाँ पे ध्यान देना, तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म होने देना, तभी पालक को डालना, वरना Crispy नहीं बन पाएगी, सॉफ्ट रहेगा और वो उतना अच्छी नहीं बन पाएगी। पालक का पत्ता लंबा लंबा होती है, इसीलिए काटने से थोड़ा सा एक दूसरे से उलझती है। अगर ये देखो इस तरह से पलट देना और जब Crispy हो जाएगी तो बिल्कुल अलग-अलग बहुत ही अच्छे हो जाएगा ये। इसको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट लगती है। बीच बीच में इस तरह से अपने करछुला के मदद से इस तरह से पलट लेना। देखिए इस तरह से थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे तेल बहुत ही गर्म है।
देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अगर आप ज़्यादा तेल में फ्राई करेंगे तो इतना पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर थोड़ा सा वो तेल में आप फ्राई करेंगे तो पलट के कर सकती हैं। मैंने थोड़ा सा तेल में फ्राई किया था, इसलिए मैं अपने करछी की मदद से पालक को पलट रही थी। तो मैंने ऐसे ही करते सारा पालक को फ्राई पैन से प्लेट में निकाल ली और दोबारा से मैं गैस ऑन कर लेती हूँ। फ्राई पैन मैंने ले लिया। जो मैंने बारीक एक प्याज काट के रखी थी उसको डाल देती हूँ। एक चम्मच अदरक की पेस्ट, एक चम्मच लहसुन की पेस्ट और दो मिर्ची मैंने लिया था, उसको मैंने टुकड़ा टुकड़ा करके इस तरह से डाल दिया। और इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं डालना है, ऐसे ही स्लो गैस पे इसको ब्राउन करना है, बहुत ही ज़्यादा नहीं, हल्की सी ब्राउन करना है। देखिए ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें मैं डालूँगी एक छोटी चम्मच चीनी और उसको भी इस तरह से मिला लूँगी। देखिए हो चुका है। अब अब मैं इसमें डालूँगी जो मैंने पालक फ्राई करी थी उसको डाल दूँगी। उसको मैंने डाल दिया है और अपने करछुला की मदद से बहुत ही आराम से इसको मैं मिक्स कर दूँगी इस तरह से। देखिए बहुत ही हेल्दी होती है। अब नमक डालूँगी स्वाद अनुसार और नमक डाल के अच्छे से मिला लेती हूँ। देखिए बन के बिल्कुल ही तैयार हो चुकी है। अब मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही हेल्दी होती है पालक। कभी भी भूख लगे तो आप आराम से बना सकते हैं, अपने बच्चे अपने फैमिली के लिए बहुत ही टेस्टी होती है। मेरी रेसिपी अपने घर में आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। Crispy पालक के चाट बनाइए, खाइए और कमेंट्स बॉक्स पे ज़रूर बताइए। बन के तैयार हो चुकी है। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। अगली वीडियो पे मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।